नमसकर आप सबीको, मैं हूँ जोती सिना, हमारे चैनल में आप सबी का स्वागत है। आज मैं बना घू हूं, तो देखि link क्या बना घू हूं, कठल की सब्जी। । आईए मैं इसे कैसे बनाती हूं, चलेगए बनाना मैं सुरू करती हूं। कठल की सब्जी बना रहे हैं तो कठल को अच्छी तरह से छील के काटने कठल ले छोटे-छोटे जो होते हैं जैसे बड़े-बड़े लेने से क्याते हैं इसके बीच बहुत बड़े होते हैं और वो मिठा-मिठा सा लगता है खाने में उसकी टेस्टी सब्जी नहीं बनती है तो यह मैं छोटे कठल का यह मैं ली हूँ तो चली मैं बनाना शुरू करती हूँ तो इसको मैं फ्राइ कर लेंगी थोड़ी से मैं आलू-प्याज को भी काट ली हूँ इस तरह से और मसाले भी ले ली हूँ हल्दी है एक चमच दन्या है extradara 500 पाउसिमरी मिर्च है एक चमच आदा चमच है लाल-मिर्च और आट से-10 लसन की करिया ली हूँ तो इस सब्सकार को अच्छी तरह से में कूट ली हूँ तेल गर्म हो चुका है तो इसमें डाल दूँगी मैं कठल को कठल को अच्छी तरह से फ्राइ कर लूँगी सभी मसालो को इसमें मिक्स कर लेती हूँ मसाले तैयार हो चुका है फ्राइ हो चुका है तो निकाल लेती हूँ तली कठल को निकाल ली हूँ तेल गर्म हो चुका तो इसमें डालूँगी जीरा तेज कत्ता मसाले तो चुका है तो तो प्याज और आलूँद laugh मसाले से खुसबू आने तक पकाऊंगी नमक स्वाबनुटा मसाले से खुसू आरही है, और सिने से टेपली खुचुका है अब इसमें डालूंगी टमाटर, टमाटर को गलने तक पकाऊंगी, और इसमें डाल दूंगी कठल को, और अच्छी तरह से मिक्स कर देती हूं, एक चमाच गरम मसाला, और अच्छी तरह से चलाऊंगी, अब इसमें पानी डाल देती हूं, तो थोड़ी से इसमें कसूरी मेथी डालूंगी, और इसे धक देते हैं, साथ से आट मिनट के लिए धक के धीमी कर देते हैं, गैस पठने देते हैं, गर एक जा के का इसमें पालूंगी तरह सुचानी साथ, खकता हुआी तरह भॉशाफिंगा खश्ञ्जशक अजचची ऑ्राफंगी मिनटला मधंगी तरह साथ, थोड़ा और गलेगा तो और पकने देज़ा तीन-चार मिनट के लिए स्लो आज पे गैस को स्लो ही रखोंगी बहुत अच्छी खुस्बू आ रही है तो सब्जी बिल्कुल पक चुका है यह देखिए यह राम से गल चुका है बिल्कुल यह देखिए यह पक चुका है अच्छी मैं सर्व कर लेती हूं सारे कीचन में खुस्बू आ रही है तो सर्व कर चुकी हूं हमारी यह रेस्पी आपको अच्छी लगी तो लाइक करें सब्सक्राइब करें कमेंट करें सियर करें थैंक्यू अच्छी मैं तो